Hello Everyone, कैसे हैं आप सब। आप सभी का एक बार फिर से मेरे channel Halchal in Bollywood पर स्वागत है। बॉलीवुड में बहुत सारी ऐसी एक्ट्रेसेस रही हैं जिनकी ज़िंदगी में बहुत सारा मसाला रहा है, पर बहुत कम ऐसी एक्ट्रेसेस रही हैं जिनकी लाइफ रोमांचक रही है। हम जिस एक्ट्रेस की बात करने जा रहे हैं वो एक सरप्राइज पैकेज की तरह है। इनकी ज़िंदगी का कोई वक्त ऐसा नहीं रहा है जिसमें कुछ नया और रोमांचक ना हुआ हो। मैं बात कर रही हूँ nafisa Ali की, जो सूरत और सीरत दोनों से बेहद खूबसूरत है और जिनकी ज़िंदगी किस्सों से भरी पड़ी है। वो किस्से जो ना केवल मोटिवेशनल हैं बल्कि थोड़े हटके भी हैं। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। nafisa Ali का जन्म 18 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को कोलकाता में हुआ था। उनके पिता एक मुस्लिम बंगाली थे, लेकिन माँ एक एंग्लो इंडियन क्रिश्चियन थी। nafisa Ali के पिता एक फोटोग्राफर थे और उनका परिवार काफ़ी मॉडर्न था। नफीसा के दादा एक फेमस राइटर और बुआ एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट और फेमिनिस्ट थी। इसलिए एक मुस्लिम परिवार से होने के बावजूद नफीसा को आगे बढ़ने के लिए कभी रोका नहीं गया, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, मॉडलिंग हो या एक्टिंग हो। नफीसा के अचीवमेंट्स की शुरुआत बचपन से ही हो गई थी। उन्होंने बहुत ही कम उम्र में तैरना सीख लिया था और बाद में उन्होंने महज सत्रह साल की उम्र में नेशनल swimmer championship भी जीता। उन्हें सिजलिंग वाटर बेबी कहकर बुलाया जाता था क्योंकि वो स्विमिंग के लगभग हर कंपटीशन को जीत लेती थी। नेशनल स्विमिंग कंपटीशन जीतने के केवल दो साल बाद ही उन्नीस सौ छिहत्तर में उन्होंने स्पोर्ट्स की फील्ड से बिल्कुल अलग ब्यूटी की फील्ड में एक अचीवमेंट हासिल की और वो था फेमिना Miss India का क्राउन जीतना। nafisa Ali के आसपास रहने वाले लोग इस बात को लेकर बहुत ही श्योर थे कि नफीसा ही वो क्राउन जीतेंगी और उनके लिए यह विनिंग बिल्कुल भी सरप्राइजिंग नहीं था। Miss India का क्राउन जीतने के बाद nafisa Ali को उन्नीस सौ सतहत्तर में मिस इंटरनेशनल के कंपटीशन में भेजा गया, जहां वो सेकंड रनर अप रही। nafisa Ali अब कई मैगजीन्स और अखबारों के कवर पेज पे थी और वो अब स्विमिंग सेंसेशन से ब्यूटी सेंसेशन बन चुकी थी। nafisa Ali ने एक इंटरव्यू में बताया था कि सत्रह से इक्कीस साल की उम्र के बीच उन्हें जितने फूल गिफ्ट्स के तौर पर मिले थे, उन्हें उतनी पूरी ज़िंदगी में नहीं मिले थे। अब नफीसा की बारी थी फिल्म इंडस्ट्री में आने की। नफीसा की एक तस्वीर उस समय के एक popular magazine the Junior Statesman के कवर पेज पर छपी थी, जिसे ऋषि कपूर ने नोटिस किया। ऋषि कपूर को उनकी खूबसूरती भा गई और उन्होंने अपने पिता राज कपूर को nafisa Ali को अपनी एक फिल्म में एज एन एक्ट्रेस कास्ट करने को कहा। अब तक नफीसा आगे बढ़ती जा रही थी, पर यहाँ उनके लिए एक रुकावट थी। राज कपूर ने उन्हें जब एक फिल्म ऑफर की तो नफीसा के पिता ने बेटी को फिल्मों में काम करने से मना कर दिया। बात यहाँ कुछ समय के लिए रुक गई, लेकिन नफीसा को जब दोबारा जुनून फिल्म ऑफर हुई तो इस बार उनके पिता ने फिल्मों में काम करने का फैसला अपनी एडल्ट बेटी पर छोड़ दिया। नफीसा फिल्मों में काम करना चाहती थी, इसलिए वो मुंबई आ गई। लेकिन जुनून के बाद जब नासिर हुसैन उन्हें जमाने को दिखाना है मूवी के लिए साइन करना चाहते थे, तो फिर से नफीसा के पिता ने उन्हें इस फिल्म में काम करने से रोक दिया।
और वजह यह थी कि फिल्म के कॉन्ट्रैक्ट की कुछ ऐसी शर्तें थी जो नफीसा के पिता को वाजिब नहीं लगी। उस वक्त nafisa ali ने अपने पिता के फैसले को मान लिया, लेकिन उस फैसले को मानने का पछतावा उन्हें काफ़ी लंबे समय तक रहा, क्योंकि अपने पिता की वजह से वो सिनेमा जैसे स्ट्रांग मीडियम से एक लंबे अरसे के लिए दूर हो गई थी। लेकिन इस इंडस्ट्री में काम करते हुए उनके साथ एक हसीन हादसा हुआ। जुनून फिल्म की शूटिंग के दौरान ही वो एक पोलो प्लेयर और एक कर्नल से मिली, जिनका नाम था आर एस सोढ़ी। सोढ़ी साहब के रेजिमेंट में ही जुनून फिल्म की शूटिंग हो रही थी। सोढ़ी साहब nafisa ali को बेहद पसंद करते थे और कभी पोलो मैच के दौरान तो कभी हॉर्स राइडिंग के दौरान दोनों की मुलाकातें होती रहती थी। मुलाकात दोस्ती में और दोस्ती प्यार में बदल गई। पर यह प्रेम कहानी इतनी आसान नहीं थी, क्योंकि सोढ़ी साहब नफीसा से चौदह साल बड़े थे और वो सिख थे, जबकि nafisa ali मुस्लिम। सोढ़ी जी की माँ दोनों के शादी के सख्त खिलाफ थी, इसलिए दोनों ने कोलकाता में कोर्ट मैरिज कर ली और बाद में दिल्ली के महारानी गायत्री मंदिर में सिख रीति रिवाज से शादी कर ली। चूँकि यह शादी परिवार के खिलाफ थी, इसलिए नफीसा अपने ससुराल नहीं जा सकती थी और पति आर्मी में थे तो कोई प्रॉपर ठिकाना भी नहीं था, इसलिए अपने पति के दोस्त के घर उन्हें काफ़ी लंबे समय तक रहना पड़ा। हालांकि बाद में उनकी सास मान गई और वो नफीसा से इतनी इम्प्रेस हो गई थी कि अपने आखिरी समय में वो सिर्फ और सिर्फ nafisa ali के साथ ही रहना चाहती थी। इन सब के दौरान nafisa ali की लाइफ रुकी नहीं, बल्कि अब वो social work और पॉलिटिक्स में एक्टिव हो गई थी। इस दौरान वो कई एचआईवी और टीबी के पेशेंट से मिली, जिनके लिए कुछ किया नहीं जा रहा था। वो उन पेशेंट्स की मदद करना चाहती थी। उस वक्त लोग एचआईवी और टीबी जैसी बीमारियों के लिए ज़्यादा जागरूक नहीं थे। उनकी मदद के लिए nafisa ali को फंड की ज़रूरत थी। फंड के लिए वो दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित के पास पहुंची। शीला दीक्षित ने उनकी मदद की और उसके बदले में nafisa ali ने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर ली और उन्होंने इलेक्शन में शीला दीक्षित को जितवाने में मदद भी की। nafisa ali एक लार्जर प्लेटफॉर्म के लिए पॉलिटिक्स में काफ़ी लंबे समय तक जुड़ी रही और सोनिया गांधी के वो काफ़ी करीब भी रही। इसी दौरान लगभग उन्नीस साल बाद उन्होंने फिल्म मेजर साहब से सिनेमा में फिर से वापसी की। मेजर साहब में उनकी जोड़ी अमिताभ बच्चन के साथ बहुत पसंद की गई। फिर उसके बाद वो Bewafa, life in a metro, Yamla Pagla Deewana और गुजारिश जैसी फिल्मों में दिखाई दी। दो हज़ार अठारह में जब वो साहिब बीबी और गैंगस्टर थ्री कर रही थी तो उन्हें अपने हेल्थ को लेकर कुछ बदलाव महसूस हुए। उन्हें लगा कि उनका एनर्जी लेवल काफ़ी कम हो रहा है और उन्हें काफ़ी एसिडिटी हो रही है। उन्हें लंबे लंबे बर्प्स आ रहे हैं। जब उन्होंने टेस्ट करवाया तो उन्हें ओवेरियन कैंसर का पता चला, जो कि थर्ड स्टेज पे था। थर्ड स्टेज पर कैंसर का होना एक डरावनी बात थी, क्योंकि इस स्टेज पर बहुत ही कम लोगों की जान बचती है। पर nafisa ali ने किसी चीज़ में हार कहाँ मानी थी जो यहाँ मान जाती। उन्होंने अपना स्पोर्ट्स वाला स्पिरिट दिखाया और उन्होंने कैंसर को भी मात दे दी।
कैंसर से लड़ने के बाद वो फिर से फिल्म में एक्टिव हो गई, लेकिन फिर एक और मुसीबत आ गई। कैंसर के बाद उन्हें ल्यूकोडर्मा हो गया, जो कि एक स्किन डिसऑर्डर है, और अब वो इस पेंडेमिक में घर में बंद हो गई हैं। पेंडेमिक में भी वो गोवा में थी, जहां वो स्ट्रे डॉग्स को खाना खिलाने का काम करती थी। nafisa Ali ने हर साल सोशल वर्क में कुछ ना कुछ नया किया है। उनके सोशल वर्क की एक लंबी लिस्ट है, जिसे इस वीडियो में बता पाना संभव नहीं है। उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों को काफ़ी अच्छे से बैलेंस किया है। वो न केवल कंपटीशन में बल्कि एक असल ज़िंदगी में भी एक ब्यूटी आइकॉन बनी, जो कि सूरत और सीरत दोनों से खूबसूरत है। nafisa Ali हमेशा से इंटरनल ब्यूटी में बिलीव करती हैं। उनका कहना है कि एक्सटर्नल ब्यूटी का क्या करना, आज मैं खूबसूरत हूँ, कल को हो सकता है मुझे थायराइड हो जाए तो मैं शायद उतनी खूबसूरत ना लगूं। तो जो एक्सटर्नल ब्यूटी है वो काफ़ी लंबे समय तक आपके साथ नहीं रहती है, इसलिए उस पर प्राउड करना बेवकूफ़ी है। nafisa Ali के तीन बच्चे हैं, दो बेटी और एक बेटा। अभी हाल ही में खबर आई है कि उन्हें कोविड हो गया है। उम्मीद है कि वो इससे भी लड़कर जल्द घर वापस आ जाएंगी और एक मिसाल कायम करेंगी। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई है प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और सेफ रहें, घर पर रहें। Thank you so much.